हेलो फ्रेंड्स, PHYSICS CLASSES में आपका स्वागत है। आज मैं BHU BSc के कुछ और प्रश्नों का हल कराऊंगा। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता निर्भर नहीं करती है।
इनके ऑप्शन है, पहला प्लेटों के क्षेत्रफल पर, प्लेटों के बीच माध्यम पर, सी प्लेटों के बीच की दूरी पर और डी प्लेटों की धातु पर।
समांतर प्लेट संधारित्र जो होता है उसकी धारिता किन किन कारकों पर निर्भर करती, पहले वो जान लीजिए।
संधारित्र की धारिता प्लेटों के क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी सी प्रोपोर्शनल कैपिटल ए। धारिता उनके बीच के माध्यम के अनुक्रमानुपाती होता है, सी प्रोपोर्शनल के, तथा प्लेटों के बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात C proportional one upon small D. तो इसमें जो चौथा ऑप्शन है डी, वह करेक्ट होगा। यह प्लेटों की धातु पर निर्भर नहीं करता है, तो हमारा आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संधारित्र की प्लेटों पर आवेश बढ़ाने से होता है, क्या होता है? वो ऑप्शन है, देख लीजिए। धारिता बढ़ती है, प्लेटों के बीच विभवांतर बढ़ता है, दोनों बढ़ते हैं, कोई नहीं बढ़ता है। तो इसका आंसर होगा ए, धारिता बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में बिंदु ए और बी के बीच तुल्य धारिता है। जो चित्र दिखाया गया है उसमें ए और बी के बीच तुल्य धारिता कितनी होगी उसकी गणना करना है। इसके ऑप्शन है एक दशमलव पाँच माइक्रोफैरड, तीन माइक्रोफैरड, दो माइक्रोफैरड और डी एक माइक्रोफैरड। तो इसका आंसर होगा डी एक माइक्रोफैरड। कैसे, अब उसे जान लेते हैं। चित्र में जो हमारा दिखाया गया है उसमें एक दशमलव पाँच माइक्रोफैरड व एक दशमलव पाँच माइक्रोफैरड समांतर क्रम में है, अतः इन्हें पहले हम समांतर क्रम में जोड़ लेते हैं। समांतर क्रम में तुल्य धारिता का जो सूत्र होता है C equal to C one plus C two.
तो आपका सी इक्वल टू हो जाएगा एक दशमलव पाँच प्लस एक दशमलव पाँच, इन्हें हम जोड़ देंगे तो आ जाएगा हमारा तीन माइक्रोफैरड। अब तीन माइक्रोफैरड ए के पास वाले और बी के पास वाले तथा जो तुल्य धारिता निकाले हैं एक दशमलव पाँच माइक्रोफैरड व एक दशमलव पाँच माइक्रोफैरड का, उन तीनों को श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो तुल्य धारिता के सूत्र से one upon C equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, तीनों के मान तीन हैं तो रख देंगे तो one by C equal to one by three plus one by three plus one by three. LCM ले लेंगे तो तीन माइक्रोफैरड आ जाएगा और ऊपर one plus one plus one तो हमारा हो जाएगा one by C equal to three by three, three से थ्री कैंसिल हो जाता है तो one by C equal to हो जाता है वन माइक्रोफैरड, अतः C equal to one microfarad, ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी को चौंसठ सौ किलोमीटर त्रिज्या का गोलीय चालक मानने पर इसकी धारिता होगी। ऑप्शन है अनंत, बी शून्य, सी सात सौ ग्यारह माइक्रोफैरड और डी एक सौ इकहत्तर माइक्रोफैरड। तो इसका उत्तर होगा सी सात सौ ग्यारह माइक्रोफैरड। कैसे, अब वो जान लीजिए। पृथ्वी की त्रिज्या जो दिया है चौंसठ सौ किलोमीटर, इसे हम मीटर में बदल देते हैं तो आपका आर इक्वल टू चौंसठ सौ गुणे दस के घात तीन मीटर, क्योंकि एक किलोमीटर बराबर दस के घात तीन मीटर होता है। अतः आर इक्वल टू चौंसठ सौ गुणे दस के घात तीन किलोमीटर। गोलीय चालक की धारिता के सूत्र से C equal to four pi epsilon zero into R, तो आपका फोर पाई एप्सिलॉन जीरो की जो वैल्यू होती है एक बटा नौ गुणे दस के घात नौ, तो वहाँ मान रख देंगे, अतः सी इक्वल टू एक बटा नौ गुणे दस के घात नौ और ऊपर गुणे चौंसठ सौ गुणे दस के घात तीन। आपका दस के घात प्लस नौ नीचे जो है ऊपर जाएगा माइनस नौ हो जाएगा और प्लस तीन ऐड करेंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस छः, तो हमारा सॉल्व करने में मिलेगा चौंसठ सौ बटे नौ गुणे दस के घात माइनस छः। अब नौ से इसको काट देंगे तो सात सौ ग्यारह मिल जाएगा और दस के घात माइनस छः फैरड, और दस के घात माइनस छः फैरड बराबर एक माइक्रो फैरड लिखते हैं।
अतः गोली चालक की जो धारिता होगी वह 711 माइक्रोफैरड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मीटर त्रिज्या के गोली चालक की धारिता फैरड में है। ऑप्शन है एक दशमलव एक गुणे दस के घात माइनस दस, बी दस के घात माइनस छः, सी नौ गुणे दस के घात माइनस नौ एंड डी दस के घात माइनस तीन। तो इसका आंसर होगा ए, एक दशमलव एक गुणे दस के घात माइनस दस फैरड। कैसे वो जान लीजिए। त्रिज्या आर बराबर दिया है एक मीटर। गोली चालक की धारिता के सूत्र से C equal to four pi epsilon zero into R. Four pi epsilon zero की वैल्यू वन अपॉन नौ गुणे दस के घात नौ गुणे एक। अब दस के घात जो प्लस नौ है ऊपर जाके माइनस नौ हो जाएगा, अतः एक बट्टा नौ गुणे दस के घात माइनस नौ। दस का ऊपर नीचे गुणा कर देंगे तो दस बटे नौ गुणे दस के घात माइनस दस, तो हमारा सॉल्व करने में मिलेगा एक दशमलव एक गुणे दस के घात माइनस दस। माइनस नौ और माइनस एक जुड़ के माइनस दस हो जाते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा एक दशमलव एक गुणे दस के घात माइनस दस फैरड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, साठ माइक्रोफैरड धारिता वाले एक संधारित्र की प्लेट पर तीन गुणे दस के घात माइनस आठ कूलाम आवेश है, संधारित्र में संचित ऊर्जा होगी। ऑप्शन है दो दशमलव पाँच गुणे दस के घात माइनस पंद्रह जूल, एक दशमलव पाँच गुणे दस के घात माइनस चौदह जूल, नेक्स्ट तीन दशमलव पाँच गुणे दस के घात माइनस तेरह जूल और लास्ट सात दशमलव पाँच गुणे दस के घात माइनस बारह जूल। तो इसका आंसर होगा डी, सात दशमलव पाँच गुणे दस के घात माइनस बारह जूल। कैसे होगा वो जान लीजिए। हमारा दिया है क्वेश्चन में सी इक्वल टू साठ माइक्रोफैरड, इसे हम फैरड में कन्वर्ट करेंगे तो साठ गुणे दस के घात माइनस छः फैरड। क्यू बराबर तीन गुणे दस के घात माइनस आठ कूलाम। You निकालना है तो यू बराबर सूत्र होता है एक बटा दो क्यू स्क्वायर अपॉन सी। मान रख देंगे, सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा सात दशमलव पाँच गुणे दस के घात माइनस बारह जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन बराबर धारिता वाले संधारित्रों को पहले समांतर क्रम में तथा बाद में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। दोनों दशाओं में तुल्य धारिताओं का अनुपात होगा। ऑप्शन है नौ संबंधे एक, छः संबंधे एक, तीन संबंधे एक और एक संबंधे नौ।
तो इसका आंसर होगा ए, नौ संबंधे एक। कैसे वो जान लीजिए। माना तीनों संधारित्रों की धारिता बराबर सी, अतः C one equal to C two equal to C three. समांतर क्रम में जब इन्हें जोड़ा जाता है C dash equal to C one plus C two plus C three, अतः इनके मान रख देंगे तो सी डैश बराबर मिल जाएगा थ्री सी। श्रेणी क्रम में जब इन्हें जोड़ा जाए तो सी डबल डैश मान लेते हैं, one upon C double dash बराबर one upon C plus one upon C plus one upon C. इनको सॉल्व करेंगे तो सी डबल डैश बराबर सी बाई थ्री मिलता है। अब इन दोनों का अनुपात निकाल देंगे, सी डैश बटे सी डबल डैश। सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा थ्री सी पूरे के बटे सी अपॉन थ्री, नीचे का थ्री ऊपर चला जाता है तो थ्री इंटू थ्री सी बटे सी, सी से सी कैंसिल हो जाता है और मिलता है हमें सॉल्व करने पर नौ संबंधे एक, जो ऑप्शन नंबर ए है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौ माइक्रोफैराड धारिता वाले संधारित्र को 10 वोल्ट तक आवेशित करने पर उसमें संचित ऊर्जा होगी। पहला ऑप्शन है पाँच गुणे दस के घात माइनस तीन जूल, दूसरा ऑप्शन है zero point five into ten के पावर माइनस फाइव जूल, तीसरा ज़ीरो पॉइंट फाइव जूल और चौथा पाँच जूल। तो इसका आंसर होगा ए, पाँच दशमलव जीरो गुणे दस के घात माइनस तीन जूल। कैसे,
अब इसे सॉल्व करते हैं। हमारा दिया है सी बराबर सौ माइक्रोफैरड अर्थात सौ गुणे दस के घात माइनस छः फैरड, जिसे सॉल्व करेंगे दस के घात माइनस चार फैरड हो जाएगा। V बराबर दस वोल्ट, यू क्वेश्चन मार्क,
तो संचित ऊर्जा यू बराबर एक बटा दो सी we square. तो आप मान रख देंगे यहाँ पे, अतः यू बराबर एक बटा दो गुणे दस के घात माइनस चार गुणे दस का स्क्वायर। सॉल्व कर लेंगे तो दस का स्क्वायर हो जाएगा सौ। अब इन्हें सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा
पाँच दशमलव जीरो गुणे दस के घात माइनस तीन जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए परिपथ में बिंदु ए व बी के बीच तुल्य धारिता ज्ञात कीजिए। चित्र में जो परिपथ दिखाया गया है उसकी तुल्य धारिता ज्ञात करनी है। इसका ऑप्शन है चार माइक्रोफैरड, बी बारह बटे सात माइक्रोफैरड, सी एक बटे चार माइक्रोफैरड और डी सात बटे बारह माइक्रोफैरड। तो इसका आंसर होगा ए चार माइक्रोफैरड। कैसे, अब वो जान लीजिए। ऊपर के दो माइक्रोफैरड व दो माइक्रोफैरड को श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। श्रेणी क्रम में तुल्य धारिता का सूत्र होता है एक बटा सी बराबर एक बटा सी वन प्लस एक बटा सी टू। तो यहाँ मान रखेंगे तो आ जाएगा एक बटा सी बराबर एक बटा दो प्लस एक बटा दो। एलसीएम ले लेंगे दो आ जाएगा, ऊपर मिलेगा वन प्लस वन, अतः दो बटे दो। सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा एक। तो व्युत्क्रम कर देंगे, सी बराबर हो जाएगा एक। अब एक माइक्रोफैरड और तीन माइक्रोफैरड को समांतर क्रम में जोड़ देते हैं। तो समांतर क्रम में जो तुल्य धारिता का सूत्र होता है सी डैश बराबर C one plus C two, तो हो जाएगा सी डैश बराबर one microfarad plus three microfarad. Solve कर देंगे तो आ जाएगा चार माइक्रोफैरड, जो हमारा आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान त्रिज्या तथा समान आवेश की पारे की आठ बूंदें एक दूसरे से मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है। बड़ी बूंद की धारिता छोटी बूंद की धारिता के तुलना में होगी। इसके ऑप्शन है दो गुनी, चार गुनी, आठ गुनी और सोलह गुनी। तो इसका आंसर होगा दो गुना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो आवेशित चालकों को एक चालक से जोड़ने पर उनके बीच आवेशों का पुनर्वितरण होता है। इसके ऑप्शन है विभवों के अनुपात में, धारिताओं के अनुपात में, पदार्थों के घनत्वों के अनुपात में, बाह्य माध्यमों के अनुपात में। तो इसका आंसर होगा बी, धारिताओं के अनुपात में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धातु के गोले की धारिता 1.0 माइक्रोफैरड है तो उसकी त्रिज्या लगभग होगी। ऑप्शन है 9 किलोमीटर, बी 10 मीटर, सी एक दशमलव एक एक मीटर और डी एक दशमलव एक एक सेंटीमीटर। तो इसका आंसर होगा ए 9 किलोमीटर। अब इसे सॉल्व करते हैं। तो हमारा दिया है क्वेश्चन में C बराबर एक माइक्रोफैरड, अतः C बराबर एक गुणे दस के घात माइनस छः फैरड। ए क्वेश्चन मार्क गोली धारिता के सूत्र से
C equal to four pi epsilon zero into A. अब ए का मान निकालना है। मान रखने पर एक गुणे दस के घात माइनस छः बराबर एक बटा नौ गुणे दस के घात नौ इंटू ए। नौ गुणे दस के घात नौ जो भाग हो रहा है इधर लेफ्ट साइड जाके गुणा हो जाएगा। अतः ए इक्वल टू एक गुणे दस के घात माइनस छः गुणे नौ गुणे दस के घात नौ। सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा नौ गुणे दस के घात तीन मीटर। अब दस के घात माइनस तीन मीटर बराबर एक किलोमीटर होता है, अतः इसका ऑप्शन हो जाएगा ए नौ किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर वन व are to त्रिज्याओं के दो चालक गोले के पृष्ठों पर आवेशों के पृष्ठ घनत्व बराबर है। पृष्ठों पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं का अनुपात है। ऑप्शन है आर वन स्क्वायर बटे R two square, B R two square बटे R one square, C R one बटे are to और डी एक बटे एक। तो इसका आंसर होगा डी एक बटे एक या एक संबंध एक। कैसे आएगा ये आंसर आपको पिछले वीडियो में बताया गया था, जिसे आप देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिज्या ए के किसी पृथक गोली चालक की धारिता होती है। इसके ऑप्शन है A upon four pi epsilon zero farad, B four pi epsilon zero A farad, C four pi epsilon zero बटे ए फैरड और डी ए फैरड। तो इसका आंसर होगा B four pi epsilon zero A farad. Next question है, कैपिटल आर त्रिज्या के विलगित गोली चालक की धारिता अनुक्रमानुपाती है। ऑप्शन है R square, next one upon R square, next one upon R और नेक्स्ट are. तो इसका आंसर होगा डी आर। कैसे वो जान लीजिए। गोली धारिता के सूत्र से C equal to four pi epsilon zero into R. Four pi epsilon zero नियतांक होते हैं, अतः C proportional capital R. Next question है, निम्नलिखित में से वैद्युत धारिता का मात्रक है। A volt coulomb, B coulomb, C volt प्रति कुलाम और डी कुलाम प्रति वोल्ट। तो इसका आंसर होगा डी कुलाम प्रति वोल्ट। कैसे वो जान लीजिए। धारिता C बराबर Q upon V।
Q का मात्रक कुलाम, V का मात्रक वोल्ट, अतः धारिता C का मात्रक कुलाम प्रति वोल्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैपिटल आर त्रिज्या के विलगित गोली चालक पर प्लस क्यू आवेश एक समान रूप से वितरित है, तो गोली चालक की धारिता होगी। ऑप्शन है four pi epsilon zero capital R, next four pi epsilon zero बटे capital R, next R upon four pi epsilon zero, next four pi epsilon zero R square. तो इसका आंसर होगा A, four pi epsilon zero R. जो गोली चालक की धारिता होती है वह आवेश पर निर्भर नहीं करती है, गोली चालक की त्रिज्या पर निर्भर करती है। अतः जो धारिता का सूत्र होगा वह C equal to four pi epsilon zero into R होगा। तो इसका आंसर होगा A, four pi epsilon zero R.
Video को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबा लें, जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इस वीडियो को लाइक कमेंट करने के बाद अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें।